हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका RWS guru YouTube channel में। तो उत्तर प्रदेश Police Constable की जो हमने सीरीज चला रखी है बच्चों, अब की बार एक रोजगार, इसको आपको मन में जरूर रखना है। यदि आपको एक रोजगार चाहिए तो आपको जितना मैं पढ़ा रहा हूँ उतना तो आपको करना ही होगा बच्चों। बात करते हैं रीजनिंग का पार्ट सेकंड है हमारा। पार्ट वन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। यदि अभी तक आपने पार्ट वन नहीं देखा है हमारा रीजनिंग का तो जाके जरूर देखिएगा। तो पिछले पेपर में पूछे गए प्रश्न जो कि टॉप टेन क्वेश्चन बच्चों में लेकर आता हूं, मैं वही क्वेश्चन लेकर आता हूं जो बच्चों को थोड़ी दिक्कत करते हैं या बच्चों पे नहीं हो सकते, वही क्वेश्चन मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। और पहली वीडियो में मैंने बहुत अच्छे से समझाया है आपको, इस वीडियो में भी कोशिश करूंगा बहुत अच्छे से आपको करा सकूं रीजनिंग, ताकि आपको हर क्वेश्चन बहुत ही ईजी लगे बच्चों। तो चलिए बच्चों, ज़्यादा समय ना लेते शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है बच्चों। देखिए पहला क्वेश्चन है, दी गई समरूपता के आधार पर दिए गए विकल्पों में से नहीं दिया गया युग्म आपको ज्ञात करना है, यानी युग्म जो है वो नहीं दिया गया है वो आपको याद करना है। किस तरीके से, देखिए जैसे यहाँ पे दिमाग दिया गया है या ब्रेन दिया गया है, आपको इंग्लिश में भी हो सकता है, आप हो सकता है इंग्लिश में भी आप देख लें। यहाँ पे दिमाग का मतलब है यानी कि दिमाग जो है शरीर में दिया गया है, तो यहाँ पे आपको बताना है, यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है, यहाँ पे भी प्रश्नवाचक चिन्ह है बच्चों, तो आपको बताना है यहाँ दोनों में क्या कंक्लूजन होगा या कौन सा इसके लिए हंड्रेड परसेंट सही होगा। तो जैसे दिमाग जो है शरीर में होता है, वैसे अगर मैं देखता हूँ जल जो है वायु में होता है, जल जो है वायु में होता है, वायु में आर्द्रता तो होती है बच्चों लेकिन जल नहीं होता। अगर यहाँ पे आर्द्रता होता तो हम सही मान लेते, तो ये रॉन्ग हो जाएगा बच्चों। बात करते हैं सेकंड पॉइंट के बारे में, सीपीयू जो है हार्ड डिस्क में होता है, नहीं बच्चों ये भी आपका गलत हो जाएगा। बात करते हैं पोत जो है तेल में होता है, बिल्कुल ये भी गलत हो जाएगा बच्चों, लेकिन ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सॉफ्टवेयर जो होता है वो कंप्यूटर में होता है। जब भी आप किसी भी कंप्यूटर में कोई भी काम करते हैं तो आपको उसमें सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी बच्चों। जिस तरीके से आप एम एस एक्सेल वगैरह ये सारे सॉफ्टवेयर हैं, अगर आपको कंप्यूटर में काम करना है तो आपको सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी बच्चों। तो इसी प्रकार सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बच्चों। इस तरीके से यदि आप सवाल निकालेंगे तो मैं गारंटी देता हूँ आप हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही आंसर लगा के आएंगे बच्चों। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए इसे बोलते हैं मिसिंग नंबर बच्चों। ये ज़्यादातर एग्जाम में पूछा जाता है और बहुत सारे बच्चों को ये परेशान भी करता है। देखिए नीचे गए दिए गए अंक का एक निश्चित जो है पैटर्न का, इसमें जो निश्चित पैटर्न जो है फॉलो हो रहा है या पालन करता है, इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आपको बताना है कि कौन सा अंक आपका आ जाएगा। तो बच्चों आपको सरल तरीके से मैं बताऊंगा, यहाँ पे जब भी आपके सामने ऐसा मिसिंग नंबर का क्वेश्चन आ जाए तो आपको क्या करना है। देखिए इसके दो तरीके होते हैं बच्चों। एक तरीका तो ये होता है कि आप इस तरीके से इसको सोल्व करें, ये मैं एरो लगा रहा हूँ, अगर आप इस तरीके से यहाँ पे सोल्व करते हैं तो एक तो तरीका होता है ये बच्चों, एक तरीका होता है बच्चों इस तरीके से, ये आप नीचे को एरो लगा रहा हूं मैं इस तरीके से। इसका मतलब क्या है बच्चों, ये समझना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे मैं कह रहा हूं, अगर मैं यहाँ पे एरो लगा रहा हूं ये वाला, तो इस एरो का मतलब है हम इन दोनों में जो है कुछ ना कुछ आठ और तीन से कुछ ना कुछ करके, घटा के, जोड़ के, गुना करके, भाग करके, कुछ भी करके यहाँ पे हमको चार लाना होता है। लेकिन आपको यहाँ से चार लाना होता है, लेकिन मैं आठ और तीन यहाँ पे देखता हूँ तो चार नहीं आता है, लेकिन मैं इधर देखता हूँ, नीचे देखता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे आठ सात दो का प्रयोग करके हमें नीचे यहाँ पे तेरह लाना होता है। तो इस प्रकार ये पैटर्न जो है फॉलो होता है बच्चों। इसी तरीके से आपको करना है। इसमें वर्ग भी हो सकता है, क्यूब भी हो सकता है। दो चार नियम हैं जो आपको ऐसे सवाल सिंपल वे में कर लेंगे अगर आपके एग्जाम में आते हैं तो। मुझे ये बहुत सारे बहुत ज़्यादा ईजी लगते हैं बच्चों, और आप इन्हें कर पाओगे। आज का वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया तो आप बहुत सारे क्वेश्चनों को रिलेट कर पाओगे और आप अच्छे से उन्हें कर पाओगे। देखिए यहाँ से मुझे कोई पैटर्न फॉलो नहीं लग रहा है तो मैं इस पैटर्न को नहीं फॉलो करूँगा। मुझे ये वाला पैटर्न अच्छा लग रहा है तो मैं इस पैटर्न को फॉलो करता हूँ। यहाँ पे अगर मैं इस पैटर्न को देखता हूं तो आठ और सात पंद्रह, अगर मैं इन दोनों को जोड़ देता हूं बच्चों, आठ और सात पंद्रह को जोड़ देता हूं यहाँ पे और माइनस दो करता हूं तो मुझे यहाँ पे तेरह प्राप्त हो रहा है। ये तो मुझे पता चल गया यहाँ पे कि हाँ ये वाला पैटर्न इसमें तो फॉलो कर रहा है। अब नेक्स्ट में देखते हैं यहाँ पे, अब यहाँ से देखते हैं तीन और छः कितने होते हैं, नौ होते हैं बच्चों। नौ में से चार जाएंगे तो यहाँ पे पाँच आ जाएगा। इन दोनों को जोड़ना है बच्चों, यहाँ पे माइनस करना है। तो यहाँ पे मुझे पता चल गया कि यही पैटर्न इसमें फॉलो कर रहा है, आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। यहाँ से मैं देखता हूँ चार और एक पाँच, पाँच में से चार गया बच्चों, कितना बचेगा, एक बचेगा। तो एक हमारा यहाँ पे आंसर आना चाहिए। और एक किस ऑप्शन में है बच्चों, ऑप्शन नंबर बी में आपका एक ऑप्शन है यहाँ पे, जो कि बी नंबर है आपका वन, आपका आंसर आ गया। बहुत ही सिंपल तरीके से बच्चों आपने निकाल लिया। और इसी तरीके से अगर आप अपने एग्जाम में से निकालेंगे तो बहुत ही अच्छे से ईजी से आपको निकल जाएगा और आपको हंड्रेड परसेंट ये पता रहेगा कि हाँ मैंने ये सवाल सही किया है बच्चों। तो इस तरीके से आपको ये सवाल निकालने हैं बच्चों। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको बता दूं यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा आरेख धातु लोहा और क्लोरीन के बीच सही संबंध बनाता है। कई बार ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं बच्चों जिनमें बच्चा थोड़ा कंफ्यूज में आ, कंफ्यूजन में आ जाता है और उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए वो इतना ज़्यादा सोच लेता है कि आने वाला जो सवाल है नेक्स्ट सवाल उसको वो गलत कर देता है। देखिए बच्चों इसमें कुछ नहीं करना है आपको, एक देखना है। देखिए धातु और लोहा, धातु जो है लो, लोहा क्या होती है बच्चों, लोहा एक धातु होती है। तो धातु के अंदर क्या आ जाएगा बच्चों, यहाँ पे लोहा लोहा आ जाएगा। और क्लोरीन क्या होती है बच्चों, एक गैस होती है क्लोरीन, तो वो धातु में नहीं आ सकती, ना ही वो लोहे में आ सकती। तो डेफिनेटली ये बाहर वाली बाहर आ जाएगी क्लोरीन गैस। तो ये वाला आपका जो है बन रहा है, ये कौन से ऑप्शन में आपको ये देखना है। तो ऑप्शन नंबर डी मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपका सही हो जाएगा। अगर आपको ये वाली चीज़ लगाते, ए लगाते, इसमें तो सारी चीज़ें मिक्सचर हो जाती बच्चों। और यहाँ पे सी में जो है क्लोरीन आपका जो है धातु में आ जाता है, ये बिल्कुल गलत हो जाता है। आपको ये भी आपको देख लेना है कि कौन सा सही होना है और कौन सा गलत होना है। इसमें अगर आप ये रिलेट कर पाओगे तो आप बहुत अच्छे से रीजनिंग को अच्छे से निकाल पाओगे और एक अच्छा स्कोर आप कर पाओगे रीजनिंग में। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे हो जाता है। अगर किसी भी बच्चे को प्रॉब्लम है, दोबारा समझा रहा हूं मैं बच्चों। देखिए धातु और लोहा, लोहा एक धातु है जो कि लोहा जो है धातु के अंदर आएगा बच्चों, लेकिन क्लोरीन एक गैस है जो ना ही धातु है ना ही लोहा, यानी इन दोनों से बाहर आएगी, तो गैस को हम अलग रख देंगे। तो इस तरीके से आपको सवालों को रिलेट करना है और सवाल बहुत अच्छे से आपको निकालना है बच्चों।
चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दी गई समरूपता के आधार पर दिए गए विकल्पों में से नहीं दिया गया संख्या जो युग्म है वो ज्ञात करना है आपको। देखिए यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है, ये आपको ज्ञात करना है। आपको एक चीज़ मैं यहाँ पे बताऊँ, बहुत सारे बच्चे इस चीज़ से परेशान होते हैं जब ऐसा सवाल हमारे ऑप्शन में आ जाता है या हमारे पेपर में आ जाता है या हमारे एग्जाम में आ जाता है या हम कोई प्रैक्टिस सेट निकाल रहे हैं वहाँ आ जाता है, तो एक पल के लिए माइंड थोड़ा धीमा हो जाता है कि हम इसमें क्या कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ, यहाँ पे एक की गुना एक में कर सकते हैं आप, तब भी एक आ सकता है। अब यहाँ एक का वर्ग कर सकते हैं तो भी एक आ सकता है। अब यहाँ एक की क्यूब कर सकते हैं तो भी आपका एक आ सकता है। अब यहाँ पे 25 आ गया तो बच्चा थोड़ा प्रॉब्लम में आ जाता है कि इसकी गुना कैसे करूँ। बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं जिनको 25 का वर्ग भी पता होता है वो तब भी गुना करने स्टार्ट कर देते हैं, और जब वो गुना करते हैं बच्चों तो इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है और मुझे लगता है कि वो कहीं ना कहीं अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। तो आज मैं जो तरीका आपको बताऊँगा इससे आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा बच्चों। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं एक की क्यूब कर देता हूँ तो मुझे पता चल रहा है यहाँ पे एक होता है, लेकिन हम 25 की क्यूब करूँगा तो ज़्यादा बड़ी संख्या आती है जो कि नहीं है। तो मुझे ये पता चल रहा है इस सवाल से, ये एडवांस में आपको यहाँ पे वर्क करना होगा कि एक का वर्ग एक होता है, तो इसी प्रकार मैं 25 का वर्ग कर दूंगा तो 25 का वर्ग बहुत सारे लोगों को याद होगा, बहुत सारे लोगों को याद नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, अगर 25 का वर्ग आ जाए तो आपको यहाँ पे 25 लिखना है बच्चों, यहाँ पे भी 25 कर देना है। और एक चीज़ आपको याद रखनी है, इन लास्ट वाले संख्याओं की गुना करनी है, जैसे 25 पाँच पंजे 25 आपको पूरा लिख देना है बच्चों। और यहाँ पे अगर समान संख्या है, अगर सामने यहाँ पे समान संख्या है आपकी, जैसे ये दो है समान है, तो इससे एक अगले वाली संख्या से गुना कर दो, दो तिया छः और छः यहाँ पे लिख दो, आपका वर्ग आ गया है बच्चों। ये आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जिन बच्चों को समझ में नहीं आया है एक बार दोबारा से मैं समझा देता हूँ उनको। जब भी आप किसी भी संख्या का वर्ग या गुना करेंगे बच्चों, अगर मैं मानता हूँ यहाँ पे आप 35 का कर रहे हैं तो 35 लिख लेना है आपको, यहाँ भी 35 लिख लेना है और इसकी गुना करने है लास्ट वाले पाँच पाँच की, पाँच पंजे पच्चीस हो जाएगा यहाँ पे जब आप करोगे। और अब अगली संख्या यहाँ पे तीन, ये आपका इसमें शर्त है कि ये दोनों बराबर होने चाहिए, यहाँ तीन है तो वहाँ भी तीन होना चाहिए, तो अगली संख्या में गुना कर दो तो तीन चौक बारह हो जाएगा बच्चों, ये सही आपका आंसर आ जाएगा। इस तरीके से आपको करना है। ऐसे ही मैंने ये किया है, पाँच पंजे पच्चीस और तीन दूनी छः कर दिया है। अगर आप इस चीज़ को रिलेट करना सीख गए या इन चीज़ों को सीख गई तो आप अपना समय ईजी से बचा पाएंगे। अगर आप यहाँ पे 25 की 25 में गुना करने लगते बच्चों, बहुत ज़्यादा समय आप लगा लेते, तो मुझे लगता है ये यूजलेस है। ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है, आपको ये नियम फॉलो करना है और अच्छे से अपने सवाल को निकाल लेना है बच्चों। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। देखिए बच्चों नीचे चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी प्रकार से समान है और एक भिन्न है, कौन सा शब्द अन्य से भिन्न है? ऐसा सवाल जब भी पूछा जाता है तो बच्चा इसमें बहुत ज़्यादा समय लगा देता है बच्चों। देखिए इसमें कैसे करेंगे आप, देखिए बुकर पुरस्कार है, अगर आपको पुरस्कारों के बारे में नहीं पता है, आपने जनरल नॉलेज में पुरस्कारों के बारे में नहीं पढ़ा है, तो ये सवाल आपका सही होने का चांस टेन परसेंट बनता है कि आप इसमें तुक्का मारें तो ही आपका ये सवाल सही हो सकता है, वरना आपका रॉन्ग हो जाएगा। लेकिन अगर आपने अच्छे से बुकर पुरस्कार या अपने पुरस्कार पढ़े हैं तो आपको पता होगा। देखिए अगर मैं बात करता हूँ बुकर पुरस्कार की, ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। साहित्य नोबेल पुरस्कार भी आपके साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ज्ञानपीठ पुरस्कार भी आपको साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। ये तीनों पुरस्कार आपके साहित्य के क्षेत्र में बच्चों यहाँ पे दिए जाते हैं। तो तीनों ही एक समान हुए, एक सिमिलरिटी में देख ली मैंने। अब बात करते हैं चौथा तो ऑटोमेटिक अपने आप ही भिन्न हो गया। तो मैग्सेसे पुरस्कार सामाजिक क्षेत्र में दिया जाता है, या समाज सेवक समय समाज समाज के जो सेवा होती है समाज क्षेत्र में दिया जाता है। तो मैग्सेसे पुरस्कार आपका यहाँ पे सही हो जाएगा आंसर, क्योंकि यही अलग है, तीन इसमें तीन ऑप्शन जो है एक समान है, जबकि एक ऑप्शन यहाँ पे गलत है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो अन्य से भिन्न है। बच्चों ऐसे सवालों को यदि आप रिलेट कर पाएँ तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना बच्चों बहुत ही आसानी से ये सवाल गलत हो जाते हैं और बच्चे को पता भी नहीं चलता है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, नीचे चार संख्या युग्म दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी प्रकार से समान है और एक भिन्न है या असंगत है, कौन सा युग्म अन्य से भिन्न है? ये भी भिन्न वाला सवाल है। ऐसे सवाल को बच्चों आप किस प्रकार कर पाएंगे? देखिए ऐसे सवाल में बहुत सारे नियम लग जाते हैं, जिसमें आपका गुना का भी होता है, आपका दो गुना होता है, वर्ग भी होता है, बहुत सारे नियम बच्चों लग जाते हैं। आपको यहाँ पे बताऊं, दोनों को आपस में घटा भी सकते हैं, दोनों का समान गैप भी हो सकता है, यानी मैं आपको बताऊं बहुत ज़्यादा नियम इसमें लग जाते हैं, लेकिन आप जैसे ही आप छोटे नियम से चालू करेंगे तो आप डायरेक्टली पकड़ पाएंगे। यहाँ पे मुझे दिख रहा है, यहाँ पे अगर मैं पंद्रह का दो गुना कर देता हूँ, यहाँ पे पंद्रह दूनी तीस प्लस यहाँ पे दो कर दूंगा, मुझे पता चल गया यहाँ पे बत्तीस प्राप्त हो रहा है। यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ बयालीस दूनी कितने होते हैं बच्चों, चौरासी होते हैं, प्लस दो कर दूंगा तो छियासी मुझे मिलेगा। यहाँ पे मुझे पता है छब्बीस दूनी बावन होते हैं, प्लस दो करूंगा तो चौवन मेरा यहाँ पे आना चाहिए। अब मुझे यहाँ पे ये दिक्कत बन रही है तो मैं एक बार चौथे ऑप्शन को भी देख लेता हूँ। छत्तीस दूनी बहत्तर होते हैं, प्लस दो यहाँ पे आपके चौहत्तर हो गए, यानी कि ये तीनों एक प्रकार से सिमिलर हैं। ये फर्स्ट सेकंड और फोर जो है तीनों ही एक समान है, लेकिन ये क्वेश्चन आपका अलग है, तो जिसमें आपको अलग संगत बताना है कौन सा भिन्न है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो गया। अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर हम किस प्रकार ऐसे जो पहाड़े याद करेंगे, तो बच्चों इतना तो आपको करना ही पड़ेगा, आपको ये तो पता ही होना चाहिए कि कितने की गुना कितने में होती है। अगर आप इतना भी नहीं कर पाएंगे तो बच्चों फिर तो आपको सवाल करने में दिक्कत थोड़ी आनी है। तो आपको जनरली जो है आपको पहाड़े भी याद होने चाहिए। अगर पहाड़े याद नहीं है तो आप गुना भी कर सकते हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बताया भी है किस प्रकार आपको गुना करनी है, तो आप वहां से भी जाकर कर सकते हैं। लेकिन थोड़ी अपनी स्पीड जो है आपको और फास्ट करनी होगी, जिससे कि आपका सवाल सही टाइम पे हो जाए। क्योंकि अगर आप एक सवाल में एक मिनट से ज़्यादा टाइम देते हैं तो बच्चा थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको हो जाएगी, क्योंकि आप पूरे सवाल नहीं देख पाएंगे। अगर आप पूरा क्वेश्चन पेपर भी नहीं पढ़ पाए तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, अपना अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे जिसे आप करने आए हैं बच्चों।
तो बच्चों इस तरीके से इन क्वेश्चनों को आपको करना है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए ये क्वेश्चन है, यदि राहुल आदित्य से लंबा है किंतु रोहन से छोटा है, यदि रोहन कर्ण से लंबा है तो कौन सबसे लंबा होगा। बच्चों आज इस क्वेश्चन के बारे में एक चीज़ आपको मैं समझा दूं, अगर आपको वाकई में रीजनिंग में बहुत अच्छा स्कोर करना है तो आपको अपनी माइंड की आईक्यू बहुत ऊपर रखनी होगी। ऐसे सवालों को यदि आप लिखने बैठ जाओगे तो आपका सवाल ज़्यादातर मुझे नहीं लगता आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। देखिए आपको सवाल में क्या करना है, पहले एक बार सवाल को पढ़ना है, सबसे लास्ट की लाइन पे जाना है, यहाँ पे देखना है कि ये पूछ क्या रहा है बच्चों, तो कौन सबसे लंबा पूछ रहा है ये। अब यहाँ पे देखिए यदि राहुल आदित्य से लंबा है, आप किसी को भी डिनोट कर सकते हैं किसी भी से, मैं राहुल को आर से डिनोट कर लेता हूँ, यहाँ पे इसको मैं आर से डिनोट कर लेता हूँ कि राहुल जो है आर से हो गया, आदित्य को ए से कर लेता हूँ मैं यहाँ पे, और रोहन को यहाँ आर ए से कर लेता हूँ बच्चों। यहाँ पे आपको ये आपको पेपर में बहुत ही अच्छे तरीके से आप करना होगा और आपको ये भी याद रहेगा कि मैंने क्या किया है और ज़्यादा लिखना भी नहीं पड़ेगा आपको। यहाँ पे रोहन को भी आर ए से कर लेते हैं, यहाँ कर्ण, कर्ण जो है इसको के से कर लेते हैं। अब आपका आधा सवाल सॉल्व यहीं हो चुका है। पूछा है यदि राहुल आदित्य से लंबा है, यहाँ पे मैं रख देता हूँ, यहाँ पे आदित्य अगर मैं यहाँ पे रखता हूँ तो राहुल जो है आदित्य से लंबा है बच्चों, तो यहाँ पे राहुल को मैं रख लेता हूँ। बीच में आपको जगह जरूर छोड़नी है क्योंकि हो सकता है कोई सा ना कोई सा आपका एक अक्षर ऐसा आ जाए जो यहाँ पे बीच में आपको रखना पड़े। अब यहाँ पे बता दिया आदित्य से लंबा है किंतु रोहन से छोटा है, जो राहुल है लेकिन रोहन से छोटा है, तो मुझे पता चल गया यहाँ पे आपका रोहन जो है ऊपर आ जाएगा, तो रोहन को आर ए से हमने डिनोट किया है। राहुल और रोहन में आप बिल्कुल फर्क देख सकते हैं, यहाँ पे छोटा है और रोहन कर्ण से लंबा है, रोहन जो है कर्ण से लंबा है, तो कर्ण को मैं यहाँ पे बीच में रख देता हूँ, कर्ण से लंबा है तो मुझे पता चल गया सबसे लंबा कौन है, तो आपका रोहन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका किसमें है रोहन बच्चों, तो ऑप्शन नंबर सी में है। आप बहुत ईजी तरीके से ऐसे सवाल को निकाल पाएंगे। अगर मैं इस सवाल को खाली पढ़ता ना, एक बार पढ़कर ही मैं बताता इसका आंसर क्या था, क्योंकि अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी ना तो आप ऐसे सवालों को बिल्कुल देखते ही निकाल दोगे बच्चों। और ऐसे सवाल जब भी आप करें ओवर कॉन्फिडेंस में ना करें बच्चा। ऐसे सवाल को देखकर ऐसा लगता है बहुत हल्का सवाल है, लेकिन आपका एक नंबर, आपको पता होगा यूपी पुलिस में एक क्वेश्चन दो नंबर का है, दो नंबर आपके खत्म हो जाएंगे। तो मैं बिल्कुल उन बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा, उन्हें बताऊंगा कि इस तरीके से आप कोई भी सवाल ना करें। यदि आपको अच्छा स्कोर करना है एग्जाम में तो एक एक चीज़ चुन के जाना पड़ेगा बच्चों। और बच्चों इस सवाल में एक चीज़ और पूछ सकता है वो, सबसे छोटा कौन है इसमें। अब सबसे लंबा कौन है और सबसे छोटा दोनों पूछा जा सकता है। तो सबसे छोटा आपको पता होगा एक किसको डिनोट किया है हमने, आदित्य को किया है, तो सबसे छोटा आपका आदित्य हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि आपके मिडल में कौन है तो ये दोनों है। तो इस सवाल को कई तरीके से पूछ सकता है एग्जाम्पल, तो आपको हर तरीके से ये आपको क्लियर करके जाना है बच्चों। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चों यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। और बच्चों आप किसी भी ग्रुप में जुड़ रहे हैं, आप फेसबुक चलाते हैं, कुछ भी, आप वीडियो शेयर जरूर किया करो बच्चों, जिससे कि और बच्चों तक भी ये वीडियो पहुँच सके और हमें उन बच्चों को भी सिखाने का मौका मिल सके बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, निम्नलिखित अनुक्रम में कितने एक ऐसे हैं जिनके तुरंत पहले 9 है तथा परंतु बाद में 7 नहीं है, यानी 1 जो है 9 1 7 नहीं होना चाहिए, इनका कहने का मतलब ये है। ये सवाल उत्तर प्रदेश Police Constable में हर बार आता है। आप किसी भी शिफ्ट का पेपर उठा के देखें या आप 2018 या 2019 का पेपर उठा के देखें, हर शिफ्ट में आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे और अब भी आपको ऐसे क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे बच्चा। यहाँ पे इसका कहने का मतलब ये है, आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा यहाँ पे मैं। इसने कहा है कितने 1 ऐसे हैं जिनके तुरंत पहले 9 है, यानी कितने 1 ऐसे हैं। आपको 1 पहले आपको 1 देख लेना है कि आपको कितने 1 ऐसे हैं, 1 कितने ऐसे हैं जिनके पहले 9 है लेकिन बाद में 7 नहीं है, 7 नहीं होना चाहिए, बस ये इन्होंने पूछा है। बहुत सारे बच्चे इसमें गलती करते हैं, आपको गलती नहीं करनी है बच्चा। आपको देखना है पहले 9 1 देखना है। 9 1 मैंने यहाँ पे देखा और 9 1 देखने के बाद लास्ट में 7 नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे 7 नहीं है तो मुझे एक पेयर यहाँ पे मिल गया है। ऐसे राइट का निशान लगाएंगे आप, खुचड़ू पुचड़ू मत कर देना। बहुत सारे बच्चे इतना ज़्यादा लिख देते हैं उसमें कि उनको खुद ही पता नहीं होता है कि इसमें क्या लिखा है मैंने। आपको ये कर दिया। उसके बाद आप जाएंगे तुरंत फिर वन, वन के बाद यहाँ पे क्या है 9 है, लेकिन बाद में यहाँ पे 7 आ रहा है, तो ये बिल्कुल ऐसे कांटा लगा दीजिएगा। फिर आप 9 1 के पास जाएंगे तो यहाँ पे 1 9 1 है यहाँ पे, लेकिन बाद में बच्चों 7 है, तो ये भी नहीं होगा। और आप इसमें 9 नहीं देख पा रहे हैं कहीं भी, तो मुझे एक पेयर यहाँ पे मिल गया कि एक ऐसा जोड़ा है जिसमें 9 है और 1 भी है लेकिन 7 नहीं है, यानी ये वाली चीज़ मुझे यहाँ पे मिल चुकी है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, जो कि एब्सोल्युटली राइट है आपका। और अगर आप इस तरीके से करते हैं, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, इस सवाल को निकालते हैं और जब वो अपने घर की तरफ चलते हैं और उस सवाल को थोड़ा सा माइंड से देखते हैं तो बहुत तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और बोलते हैं सर ये सवाल सही होते होते रह गया। और कई बार ऐसे बच्चों को मैंने देखा है जो एक ही नंबर या एक ही क्वेश्चन से बाहर हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बच्चों, मैं बिल्कुल भी नहीं पसंद करूंगा ये चीज़। यदि आप अपनी तैयारी कर रहे हैं तो एक सुटेबल तरीके से करें, अच्छे से पढ़ें, उसे अच्छे से समझें और अच्छे से अपना स्कोर कर पाएँ। मैं यही चाहता हूं बच्चों कि आप पेपर देने के बाद परेशान ना हो बच्चों। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चा, एक कक्षा के विद्यार्थी फोटो खिंचवाने के लिए एक पंक्तिबद्ध बैठे हैं, यानी पंक्ति में बैठे हैं। शैलेंद्र पंक्ति के एक सिरे से चौथे स्थान पर है, लेकिन वह दूसरे सिरे से 27वें स्थान पर है। कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या पूछी है बच्चों, कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या। बहुत सारे बच्चे इस सवाल पे कंफ्यूज होते हैं। आज आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे अगर ये सवाल आपके एग्जाम में आ जाता है तो आप इजीली कर पाएंगे। बच्चों देखिए, सबसे जरूरी होता है किसी भी सवाल को करने के लिए कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो किसी भी तरीके से एग्जामर अपना सवाल घुमा ले, आप उस सवाल को सही जरूर करेंगे। अब आज की इस सवाल को देखने के बाद मुझे नहीं लगता आपका कॉन्सेप्ट कहीं भी दिक्कत करेगा या आपको इससे समझने में प्रॉब्लम आएगी। देख लेते हैं बच्चों। देखिए एक पंक्ति है, मान लिया इस पंक्ति में इधर से मैं बात करता हूं तो ये क्या है बताया गया है, बैठे हैं शैलेंद्र पंक्ति के एक सिरे से चौथे स्थान पर है। ये एक सिरे से यहाँ पे चौथे स्थान पर है बच्चों। या एक आप पर्टिकुलर पूरी लाइन ले सकते हैं जिससे आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए। पर्टिकुलर लाइन लेने का मतलब मेरा ये है ताकि आप समझ पाएँ। एक लाइन मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। इस लाइन में अगर मैं बात करता हूँ शैलेंद्र यहाँ से कितने चौथे स्थान पर है बच्चों, और इधर से अगर मैं बात करता हूँ तो शैलेंद्र इधर से कितने सत्ताईसवें स्थान पर है बच्चों, यहाँ पे सत्ताईसवें स्थान पर है। ये कहना चाह रहा है एग्जाम पर। पूछा है कक्षा में विद्यार्थियों की कुल, अगर कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या पूछे बच्चों तो आपको पता होगा इधर से चार है इधर से सत्ताईस है, तो आपको डायरेक्टली इसे जोड़ देना है। अगर आप जोड़ेंगे सत्ताईस को यहाँ पे जोड़ेंगे प्लस चार कितना होता है बच्चों, सात चार ग्यारह, यहाँ पे इकतीस हो जाएगा। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है जैसे इकतीस आता है बच्चे यहाँ पे इकतीस लगा के ऑप्शन सी और बहुत राजी होकर चला आएगा कि मैंने अपना सवाल बिल्कुल सही कर दिया है, वो बहुत खुश होगा। लेकिन जैसे ही वो थोड़ा सा माइंड लगाता है इस सवाल में, उसका सवाल धराशायी हो जाता है और उसका जो घमंड था वो सब चकनाचूर हो जाता है, क्योंकि ऐसे सवालों को ओवर कॉन्फिडेंस में बच्चा गलत करता है। अब एक चीज़ आप समझो, यहाँ पे कॉन्सेप्ट कह रहा है इधर से भी आपने शैलेंद्र को चार में जोड़ दिया, उधर सत्ताईस में जोड़ दिया, यानी शैलेंद्र को तो आपने दो बार जोड़ दिया है बच्चों। अब दो बार एक ही व्यक्ति को आप गिन पा रहे होंगे तो आपको ये गलती तो है नहीं। अब शैलेंद्र एक है, आप उसे दो बार जोड़ रहे हैं तो ये गलती है बच्चों। अब आपको एक साइड से ही जोड़ना है, वो तो एक साइड से घटा दीजिएगा बच्चों। अब मैं इसमें से एक घटा दूंगा तो मुझे तीस आंसर आ जाएगा, जो कि बिल्कुल राइट हो जाएगा। मेरा ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। जिन बच्चों ने सी लगाया था वो रॉन्ग हो गए, जिन्होंने डी लगाया था वो उनसे बढ़त ले गए, दो नंबर ज़्यादा हो गए बच्चों, और दो नंबर बहुत होते हैं। तो बेटा इस चीज़ को बिल्कुल भी याद रखें। बहुत सारे क्या टीचर बताते हैं कि दोनों को जोड़कर एक माइनस कर दो। बच्चों जब तक आपको कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर होगा वो माइनस हो क्यों रहा है, तब तक उसमें प्रॉब्लम आनी ही आनी है और आप अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जल्दबाजी में आप सवाल को गलत कर जाएंगे बच्चों। तो बच्चों ये थे आज के हमारे टॉप टेन क्वेश्चन। तो आज है न्यू ईयर और मैं आप सभी को शुभकामना देना चाहता हूँ, आपको दो हज़ार चौबीस बहुत ज़्यादा खुशियाँ लेकर आएँ, आपका सिलेक्शन हो और आप एक अच्छी पोस्ट प्राप्त करें और आप अपने घर वालों को भी बहुत अच्छे से केयर करें ताकि उनको बहुत अच्छा लगे कि आपने वैकेंसी निकाली है और अपने घर में आपकी भी इज्जत हो। तो इस तरीके से आपको करना है। गाइस यदि आपको रीजनिंग की और वीडियो चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आई बटन में भी लिंक मिल जाएगा, हमारी मैथमेटिक्स की वीडियो भी आपको मिल जाएगी, जनरल नॉलेज की भी वीडियो आपको मिल जाएगी, हिंदी की वीडियो भी आपको मिल जाएगी। अगर किसी भी वीडियो में आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप बेझिझक हमें कमेंट कर सकते हैं। आप हमें टेलीग्राम चैनल पे फॉलो कर सकते हैं, आप हमें इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो कर सकते हैं, आप हमें फेसबुक आईडी पे फॉलो कर सकते हैं, जहां मन करे आप फॉलो कर लीजिएगा, लेकिन सिलेक्शन ले लीजिएगा बच्चों, यही हमारा मानना है और यही हमारी जिद है। तो thank you for watching this video. Video पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।